मुप्बिर के मांधियम से A.S.O.G को एक सुचना मिली कि एक एम्बुलेंस जिसके पूरवांचल का एक नमबर लगा हुआ है और उसके साथ में एक बुले रहे होई जो हरियाना नमबर के हैं इसके मांधियम से ये शराब की तसकरी हरियाना से भिहार की तरफ की जा लए है य यह रात में निगोही बाइपास से होके भीज रही इस उचना पर धाना संदर बजा और इस वजी द्वारा साहिक तुरूप से कारभाई करते हुए गड़ा बंदी की गए और एक अबुलेंस जिस पे यूपी चाउंसट टी 1324 नंबर लगा हुआ था उसको इंटरसेट किया नंबर की बोलेरो गी इंटरसेप्ट किया गया जब इसकी तलाशी ली गए तो उस एंबुलेंस के अंदर जैसे एक मरीज बुले रह रह रहता हुआ उस तरह से सारी चीजे पदे इत्यादी लगा के और उस अबुलेंस के अंदर से 62 पेटियां शराब की बनामद दूर बो इस पे इनसे जो गिरफतार पांच गिरफतार हुए हैं, इनके नाम सतीष, दिनेश, बलवान, विक्रम और यदवीर हैं, ये सभी हरियाना के रहने वाले हैं, सोनीपत और पानीपत चनपत के, इनसे जब पुस्ताज की गए तो इनके दोरह बताया गया कि ये अबुलेंस का इस्तिमाल इसलिए करते हैं, क्योंकि उससे एक तो टोल टैक्स नहीं देना पड़ता है, और किसी को इस पर संदेह भी नहीं होता है, और इनकी जो शराभ है वो आराम से पास बिजाती है, जब यूपी 64 नंबर की एंबुलेंस को जेखा गया तो उस पर जो मालिक का नाम व अरियाना का ही दे रहा है और स्कूल बस का दे रहा है, तो इस परकार से एक गलत नंबर प्लेट का इस्तिमाल करके और गलत तरीके से इस गाड़ी को ले जा जा रहा था, इसके स्वामी के बारे में जामकाली की जा रही है, कि उनसे गैसे पूस्तर अश्म परिण बताए कि इसको किराय पे लिया गया है, लेकिन इसकी गानतास चांबीन होगी, इनके द्वारा यह भी पता गया कि कई पार इस तरह से अरियाना से शराब बिहार तक ले जा चुके हैं, इस बार वो फिक सुचना पकड़े गए, और इनसे अन जो जहां भी इनकी सप्लाइचेन है और इनके जो फॉर्वड बैकवर्ड लिंकेजर से उनके बारे में भी गानतास पूस्ताज का अग्रिम कारवाई भी की जा रही है, इन पाचो अभियक्तों के विदे थाना सिदर बजार में, स्वसंगात धाराओ के अंदर के अभियवपन जिकत का कारवाई की जारी है